हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं वेद यादव, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल और टेक्निकल Family पर। तो दोस्तों आज जो है हम बात करने वाले हैं बोरवेल कराने से पहले इन बातों का जो है विशेष dhyan rakhen, किन बातों का जो है विशेष ध्यान रखना चाहिए जिससे क्या है हमें इन फ्यूचर बोरवेल से रिलेटेड कोई समस्या ना हो, हमारा बोरवेल जो है प्रॉपर अच्छी तरह से जो है चले। तो उसी के बारे में हम आज इस वीडियो पर जो है बात करने वाले हैं। और बाकी आप लोगों का दिल से एकदम शुक्रिया भाई, दस हज़ार के ऊपर सब्सक्राइबर आप लोगों ने जो है कर दिखाया है। और मुझ जैसे गाँव के रहने वाले एक लड़के को जो है इतना आप लोगों ने जो है अपने दिल पे स्थान दिया है, मतलब सब, सब्सक्राइब करके या फिर व्यूज़ दे के, तो वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और गर्व की बात है। दिल से thank you भाई आप लोगों को। बाकी चलिए शुरू करते हैं आज का जो वीडियो है, किन बातों का जो है हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए बोरवेल कराने से पहले। तो सबसे बड़ी बात, सबसे पहली बात और इम्पोर्टेंट बात जो हम जाने अनजाने में जो है इग्नोर भी कर देते हैं, कोई कुछ लोग मानते नहीं हैं इस चीज़ को कि पानी जो है चेक कराने के जो तरीके होते हैं वो सच में काम करते हैं। बहुत लोगों को शंका होता है कि ये ऐसा कुछ नहीं होता है, ये मतलब इस टाइप का कुछ ऐसा <laughs> माइथ है, ऐसा कुछ नहीं है भाई। मतलब मैंने जहाँ तक देखे हैं अपने सारे केस में तो 90 परसेंट तक, एट्टी पर, एट्टी से 90 परसेंट तक जो है पानी जो चेक करके drilling कराते हैं उनमें पानी मिल ही जाता है। ऐसा मुझे अनुभव हुआ है, मैं अपनी अनुभव जो है आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहली बात कि आपको पहले तो पानी की जांच करानी है अपने खेत पे, अपने घर पे, अपने आंगन पे, जहाँ भी आपको बोरवेल कराने हैं। और पानी के जांच कराने के बाद ही जब आपका आत्मा आत्मसंतुष्टि हो जाए ना, मन में संतुष्टि हो जाए कि हाँ अब जो है मुझे बोरवेल करा लेना चाहिए, पानी की जांच जो है पर्याप्त अच्छे तरीके से जो है हो चुकी है, तो आप बोरवेल करा सकते हैं। और बोरवेल कराने समय क्या है कि आपको बात करनी है दो तीन गाड़ियों वाले से, मतलब ड्रिलर्स जो होते हैं दो तीन, उनसे बात करनी है, उनके रेट्स वगैरह जानने हैं, केसिंग पाइप के रेट और drilling के रेट, बाकी सारे एक कोटेशन जो है बना के देख लेना है जो आपको सस्ता पड़े, क्योंकि किसान का पैसा जो है फालतू का पैसा नहीं होता है भाई। तो जो आपको सस्ता पड़े उसे बुलाइए और अच्छे से जो काम करता हो, थोड़ा सा पता भी कीजिए कौन अच्छे से काम करता है, उसे बुलाइए। उसके बाद क्या करना है आपको, आपने drilling करा ली, अब देखना है अपने हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से आपको केसिंग कौन सी लगवानी है, प्लास्टिक की लगानी है या फिर जीआई लगवानी है या फिर और भी तीन चार क्वालिटी के केसिंग होते हैं, तो उनमें से जो है आप अपनी बजट के हिसाब से लगवा सकते हैं। बाकी केसिंग के बारे में प्लास्टिक भी कोई बुरा केसिंग नहीं है। बाकी अगर लोहे का लगवाना है तो पुअर क्वालिटी के लोहे से अच्छा है आप जीआई लगवाइए, अच्छी क्वालिटी का लोहे का लगवाइए या फिर प्लास्टिक का ही लगवाइए, क्योंकि जो पुअर क्वालिटी का लोहा होता है, कमज़ोर क्वालिटी का लोहा, वो कुछ दिन बाद जो है उसमें जंग लगने जा लग जाते हैं और आपके पानी से जो है बदबू आने लग जाता है। शुरुआती में जो है कुछ समय ठीक चलेगा, लेकिन बाद में जो है चार साल पाँच साल हो जाने के बाद पानी में जो है बदबू आने लग जाता है और पानी जो है कलर चेंज करता है और बहुत ज़्यादा स्मेल आता है लोहे का, तो उससे बचें। और उसके बाद क्या है, आपने drilling करा ली, पानी आपको जहाँ पर्याप्त मिल गया, पानी को जो है वहीं रोक देना है, सॉरी <laughs> drilling को वहीं रोक देना है, पानी को जो है रोकना नहीं है भाई, पानी रोक दोगे तो दिक्कत हो जाएगा।
तो क्या है, drilling रोक देना है। जब आपको लगे कि पर्याप्त पानी मेरे यूज का जो है मिल चुका है तो वहाँ आपको drilling को जो है एकदम बिल्कुल से रोक देना है। उसके बाद जो है केसिंग इंस्टॉल करानी है और तीन से चार दिन आ, मुश्किल से एक सप्ताह के अंदर उसमें मोटर की फिटिंग हो जानी चाहिए, क्योंकि मिट्टी जो है बैठता है। आ, एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अगर पानी आपको मिट्टी वाले सतह पे मिला है तो प्रॉपर केसिंग पे जो है फ़िल्टर दो से तीन, ढाई केसिंग या फिर तीन केसिंग तक जो है उसको फ़िल्टर ज़रूर कराइए अगर मिट्टी वाले सतह पे मिला है तो। अगर आपका पानी जो है चट्टान से, चट्टान पे मिला है या फिर केसिंग पाइप के नीचे के सतह पे चट्टान में ही मिला है तो उसमें जो है केसिंग पाइप पे फ़िल्टर कराने का कोई मतलब नहीं है। तो उससे जो है थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा आपको drilling के समय। अगर पानी मिट्टी में मिला है तो उसको जो है फ़िल्टर कराइए, तब ना वहाँ से पानी घुस पाएगा। बाकी चट्टान पे मिला है तो फ़िल्टर की कोई ज़रूरत नहीं है। और केसिंग पाइप लग गया, उसके बाद जो है अगर पानी मिट्टी में मिला है तो केसिंग पाइप के बाहर जो बजरी जो होता है, चिप्स क्वालिटी का गिट्टी या फिर बजरी, वो केसिंग पाइप के बाहर बाहर भर देना है। उससे क्या है, फ्यूचर में जैसे पानी बाहर से ही आएगा, केसिंग के बाहर एक इंच का तो जगह रहता ही है ऐसे करके, तो एक इंच के जगह में जो है केसिंग और आपका जो drilling का जो गड्ढा होता है उसके बीच में जो है बजरी या फिर छोटे क्वालिटी का, चिप्स क्वालिटी का जो है उसमें गिट्टी जो है केसिंग को हिला हिला के भर देना है। उससे क्या होगा, पानी आपको छन के मिलेगा। और उसके बाद जो है एक चीज़ और है, पानी छल छन के मिलेगा, पहला प्रॉफिट तो ये है। दूसरा प्रॉफिट उससे ये है कि कभी भी जो है मिट्टी धंस के जो है आपके बोरवेल तक जो है धक्का नहीं मारेगा आपके केसिंग तक, और धंस के कभी पानी को बंद नहीं करेगा या फिर गंदा पानी जो है नहीं आएगा। वो अगर ऐसा रहेगा तो छन के बिल्कुल साफ़ पानी, और जितने लंबे समय तक आपको बोरिंग को रखना है उतने लंबे समय तक आप उसको यूज में ले सकते हैं। बस छोटी सी सावधानी, बहुत सारे लोग जो है इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये बड़े काम की चीज़ है। मेरे बात को जो है थोड़ा सा भी अगर ट्रस्ट करते होंगे तो एक बार करके देखिएगा। बाहर बाहर बजरी अच्छे से जो है पैक हो जाना चाहिए केसिंग को हिला हिला के, तो उसका जो है एक अलग ही फ़ायदा है, अलग ही क्वालिटी का पानी मिलेगा आपको बहुत लंबे समय तक, लाइफ बहुत लंबा हो जाता है उससे बोरवेल का। और उसके बाद क्या है, मोटर आपको ड्रिलर से बात करनी है कि कितने इंच तक का पानी है, उस हिसाब से आपको मोटर उसमें इंस्टॉल करता है, करना है। अब कि कुछ किसान भाई जो है क्या करते हैं कि मोटर जो है उनका आ, कुछ ज़्यादा हैवी हो जाता है, तो मेरे को बहुत सारे जो है कंप्लेन आते हैं कि भाई मेरा मोटर जो है कंटिन्यू नहीं चल रहा है, झटके ले रहा है या फिर हिचक हिचक के चल रहा है, हिचकियाँ ले रहा है। तो वो सब चीज़ से आपको जो है राहत मिलेगा। मोटर अगर आपको दो इंच का पानी मिलता है तो आप दो से ढाई, ढाई से तीन एच पी तक तक का जो है मोटर लगा सकते हैं। बाकी अगर एक से डेढ़ इंच का पानी मिलता है आपको तो डेढ़ एच पी तक का मोटर, एक इंच अगर पानी मिलता है तो सिर्फ एक एच पी, और डेढ़ इंच पानी मिलता है तो डेढ़ एच पी का जो है मोटर लगा सकते हैं। बाकी दो इंच पानी मिल जाए तो तीन एच पी का भी उसमें चल सकता है। तो उस हिसाब से मोटर का इंस्टॉलेशन करें, क्योंकि पैसा कहीं भी वेस्ट नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं किसान का जो पैसा होता है वो काफ़ी मेहनत का होता है। मैं भी एक किसान परिवार से हूँ और अभी मैंने आलू वगैरह की भी खेती की थी, काफ़ी नुकसानी का सामना करना पड़ा है मुझे भी। पहले रेट था अच्छा ठीक ठाक, और अभी जब मैंने निकाला तो रेट ख़त्म है।
बाकी मैं समझ सकता हूँ किसान का दर्द, इसलिए जो है इस वीडियो को बना रहा हूँ। कुछ ना कुछ अगर किसान को फ़ायदा हो जाए तो ये मेरे ख्याल से मेरे लिए अच्छी बात ही होगी, क्योंकि दो पैसा बचेगा एक किसान परिवार का तो उससे कुछ और कर सकता है किसान परिवार। बाकी अगर कोई पॉइंट छूट गया होगा आपके हिसाब से, आपके नज़रिए से, तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगला पॉइंट जो है हम अगली वीडियो पे जो है ज़रूर शेयर करेंगे। आप बता सकते हैं कि कोई पॉइंट अगर मैंने छोड़ा है जो ज़रूरी होता है drilling के time, तो वो जो है आप नीचे लिख सकते हैं। बाकी एक वीडियो इस पे जो है पहले ही मैंने बनाया था, तो उस वीडियो का जो क्वालिटी था साउंड का या फिर वीडियो का भी, तो वो उतना अच्छा नहीं था, तो मैंने सोचा कि फिर से जो है इस वीडियो को लेके आया जाए। बाकी ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। जय हिंद दोस्तों।